Hello friends, welcome to Mission Kvs. आज हम डिस्कस करेंगे Animal kingdom. देखो, Diversity of living organism चल रहा था, Diversity of living organism यानी सजीवों में विविधता। तो वो जो आपका यूनिट दिया हुआ था या एक टॉपिक दिया हुआ था वो काफ़ी बड़ा टॉपिक है, जिसमें मैंने आपको मोनेरा करा दिया, प्रोटिस्टा करा दिया, प्लांट किंगडम करा दिया और आज हम मैं Animal kingdom करा दूंगा। तो इसको कराने के बाद यहाँ से आपका एक भी नंबर नहीं जाएगा, मतलब ये आपका एंड है आज। यहाँ से आपका पूरा ये वाला मामला ख़त्म, यानी लिविंग वर्ल्ड कह सकते हैं एक तरीके से, सजीव विविधता वाला जगत, सजीव जगत कह सकते हैं या जीव जगत कह सकते हैं, या फिर डाइवर्सिटी इन लिविंग ऑर्गेनिज्म या सजीवों में विविधता। जितनी भी डाइवर्सिटी थी मैंने सारी बता देनी आज। मतलब आज हम बेसिकली Animal kingdom पढ़ने वाले हैं। अब Animal kingdom कैसे कैसे बढ़ता है इसको लेकर मैं सारा कुछ आज डाउट क्लियर कर दूंगा और आज का सेशन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा। बहुत सारे कॉम्पिटिशन एग्जाम में प्लांट किंगडम से और Animal kingdom से दोनों से ही दबा के क्वेश्चन फंसते हैं। तो प्लांट किंगडम से क्वेश्चन फंसने थे जितने वो सारे मैंने बता दिए थे प्लांट किंगडम वाली वीडियो में। अगर नहीं वीडियो देखी तो आप वीडियो को डिस्क्रिप्शन में जाके देख सकते हो, वो Part 2 था। part 1 भी करा चुका हूँ जिसमें मैंने बैक्टीरिया वगैरह के बारे में, प्रोटोजोआ वगैरह के बारे में बताया था। Part 2 में मैंने प्लांट किंगडम के बारे में बताया था, उसमें जितने प्रकार के प्लांट वगैरह आते सब। आज मैं Animal kingdom के बारे में बताने वाला हूँ। ये भी डाइवर्सिटी इन लिविंग ऑर्गेनिज्म का ही एक पार्ट है, यानी सजीवों में विविधता का एक पार्ट है और आज लास्ट पार्ट है। ये करवाने के बाद मैं श्योरिटी रखता हूँ इस चीज़ की कि आपका इसमें से क्वेश्चन तो नहीं छूटेगा, ठीक है। काफ़ी कुछ कवर करने की कोशिश की है, वीडियो थोड़ी लंबी रहेगी लेकिन देखना बड़े पेशेंस से। काफ़ी सारी पिक्चर लगाई है, पिक्चर से सारे कॉन्सेप्ट को क्लियर करेंगे। कॉन्सेप्ट भी बहुत सारे डाले और वीडियो बाइलिंगुअल है, यानी हिंदी और इंग्लिश दोनों प्रकार के स्टूडेंट को, छात्रों को आपत्ति नहीं आने वाली। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए आप यहाँ पर कितने प्रकार की डाइवर्सिटी देखने को मिल रही है हमें। कुछ समुद्र में रहते हैं, कुछ हवाओं में विचरण करते हैं, कुछ स्थलों पर चलते हैं, टेरेस्ट्रियल है, ठीक है, कुछ एक्वेटिक है, ठीक है। तो सबकी अपनी अपनी क्वालिटीज़ हैं, सब अपने अपने हिसाब से बटे हुए हैं। किसी का रहने का जगह कुछ और है, किसी का कुछ और है, किसी का हैबिटेट कुछ और है। तो हर Animal kingdom में सिमिलैरिटी से ज़्यादा हमें विविधता देखने को मिलती है, डाइवर्सिटी देखने को मिलती है। सब अपने अपने तरीके से स्पेशल है। जितने भी इसमें ऑर्गेनिज्म है या जीव है, जितने भी एनिमल है, वो सारे अपने आप में स्पेशल है। इसमें आपको कुछ रोचक चीज़ें, एक्साइटिंग फैक्ट्स भी देखने को मिलेंगी जिससे जो हम पहले शायद ना जानते हों, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखो ये इसका तो आप अगर स्क्रीनशॉट लेना चाहो तो स्क्रीनशॉट ले लो, वरना आज मैं, आज या तो कल पक्का मैं 100% प्रॉमिस मैं आज या कल में इसका पूरा पीडीएफ आपको दे दूंगा। और अगर आपको जल्दी हो तो आप इसका स्क्रीनशॉट जरूर लेना इस चीज़ का, ठीक है। देखो मैंने जब डाइवर्सिटी इन लिविंग ऑर्गेनिज्म या सजीवों में विविधता का जो टॉपिक स्टार्ट कराया था तो मैंने उसमें मोनेरा से स्टार्ट कराया था, फिर मैंने प्रोटेस्टा पढ़ाया था। जब मैंने मोनेरा प्रोटेस्टा पढ़ा दिया था तो मैंने प्लांट किंगडम के बारे में पढ़ाया था, और फंजाई भी, फंगी या फंजाई या फिर कवक जो है था ये प्लांट किंगडम का ही पार्ट है, तो फिर मैंने इन दोनों को साथ पढ़ाया। आज हमारी बारी है Animal kingdom को पढ़ने की, यानी एनिमेलिया, किंगडम एनिमेलिया को पढ़ने की, ठीक है। जो एनिमेलिया जगत है ना, एनिमल जगत, उसको पढ़ने की। अब जो है एनिमेलिया है, इसको हम दो पार्ट में बांट देते हैं, एक तो नॉन कॉर्डेट्स और एक कॉर्डेट्स। नॉन कॉर्डेट्स या आकोशिकोरु और कॉर्डेट्स यानी कशेरुकी, आकशेरुकी और कशेरुकी, ठीक है। नॉन कॉर्डेट्स और कॉर्डेट्स, इसका मतलब समझिए, आकशेरुकी और कशेरुकी में मतलब क्या होता है कि कशेरुकी वो होते हैं जिनमें जीवन की किसी ना किसी अवस्था में रीढ़ की हड्डी, स्पाइनल कॉर्ड मौजूद होती है, ठीक है। लेकिन इनमें जीवन की किसी भी अवस्था में आपको स्पाइनल कॉर्ड देखने को नहीं मिलेगी, ठीक है, यानी हड्डी मौजूद नहीं होगी, बोन्स या स्पाइनल कॉर्ड इसमें इन वाले में देखने को हमें नहीं मिलेगी इस पूरे पूरे संघ में। इसमें हमने संघ प्रोटोजोआ, प्रोटोजोआ को प्रोटेस्टा वाले में ही पढ़ लिया था, तो मैं इसको यहाँ नहीं पढ़ाऊंगा। मैं यहाँ पढ़ाऊंगा इसको फाइलम पेरीफेरा। फाइलम का मतलब होता है संघ, ठीक है। संघ पेरीफेरा पढ़ाऊंगा, संघ सिलेंट्रेटा, संघ प्लेटीहेलमिन्थीस, संघ निमेटोड, इसके दो नाम और हैं, संघ एनिलिडा, फाइलम और आर्थ्रोपोडा, फाइलम मोलास्का, फाइलम इकाइनोडर्मेटा, ठीक है। इनको हम पढ़ेंगे नॉन कॉर्डेट्स की श्रेणी में, यानी ये वो हैं, ये वो जीव हैं जिनकी रीढ़ की हड्डी किसी भी जीवन के स्तर में मौजूद नहीं होती, चाहे वो इनका ओरिजिन से लेकर एंड हो, कहीं भी इनको रीढ़ की हड्डी देखने को नहीं मिलेगी। इनमें मेरुदंड देखने को नहीं मिलेगा, मेरुरज्जु, मेरुदंड जो भी कहते हैं हम इनको हिंदी में। लेकिन कॉर्डेट्स जो होते हैं यानी कशेरुकी, हिंदी में बड़ा अजीब नाम है लेकिन याद रखना पड़ेगा आपको, कशेरुकी जो होता है इनमें पांच क्लासेस में बांट देते हैं। ये बेसिकली ये बेस ये बेसिकली पांच क्लासेस होती हैं, इसमें और भी है लेकिन ये बेसिक पास है, पांच है, इन्हीं पांच में से क्वेश्चन फंसते हैं हर बार का है, ठीक है। तो ये इसमें मत्स्य, एम्फीबियन यानी उभयचर या जल स्थलचर भी कह देते हैं इनको, सरीसृप, रेप्टिलिया यानी जो रेंगने वाले होते हैं, रेप्टिलिया में बड़ा आपको देखना कंफ्यूजन देखने को मिलेगा। इसके बाद एव्स और इसके बाद स्तनपायी यानी मैमलिया या मैमल्स, जो अपन लोग हैं मैमल्स, ठीक है। तो इसको हम अच्छे से पढ़ेंगे। तो वो वीडियो बहुत लंबी चलेगी क्योंकि इसमें मैंने सबको ही कवर कर दिया है, लेकिन एक मैं आपको श्योरिटी दूंगा कि बहुत सारे एग्जाम्स में इन सब में से ये क्वेश्चन पूछा गया है, तो आपको बहुत फ़ायदा होगा आज इस चीज़ से, ठीक है। तो ध्यान रखना, ये, ये ज़रूर ध्यान रख लेना कि दो भागों में एनिमेलिया दो भागों में बढ़ जाता है, एक नॉन कॉर्डेट्स और एक कॉर्डेट्स। तो नॉन कॉर्डेट्स यानी जिनके जीवन के किसी भी काल में या किसी भी समय में, चाहे वो शुरुआत हो, एंड हो, मिड हो, रीढ़ की हड्डी विकसित होती नहीं है, रीढ़ की हड्डी होती नहीं है, इनमें रीढ़ की हड्डी पाई जाती है। मैं इनका एक्सरे भी लेके आया हूँ, एक्सरे दिखाऊंगा आपको इनका एंड में।
सबसे पहले हम इनको पढ़ेंगे, नॉन कॉर्डेट्स के सारे पढ़ लेंगे, आठ नौ हैं, एक पढ़ चुके हैं, ये पढ़ लेते हैं, ठीक है। उसके बाद हम कशेरुकी यानी कॉर्डेट्स या कॉर्डेट के बारे में पढ़ेंगे, जिनमें रीढ़ की हड्डी पाई जाती है एंड में, इसमें अपन लोग भी आते हैं कहीं ना कहीं, ठीक है। तो संघ पेरीफेरा या फाइलम पेरीफेरा, पोरीफेरा कह लो, पेरीफेरा कह लो, इसकी विशेषता देखो, ये स्पंजी होते हैं। स्पंज वाला एक कार्टून आता था ना, ये स्पंजी होते हैं, स्पंज वाले होते हैं, ठीक है। तो संघ पेरीफेरा यानी फाइलम पेरीफेरा या Porifera. The word Porifera means organism with holes, छिद्र जीव जीवधारी। पोरीफेरा का मतलब होता है ऐसे जीव, ऐसे ऑर्गेनिज्म जिनमें छेद पाए जाएं, होल्स पाए जाएं, ठीक है। They are commonly called sponges या स्पंज कहा जाता है इन्हें, स्पंज कहा जाता है, स्पंज की तरह होते हैं। इनके शरीर पर छोटे छोटे होल्स होते हैं, छिद्र पाए जाते हैं, जिन्हें ऑस्टिया कहा जाता है। ऑस्टिया किसे कहा जाता है? इनके शरीर पर देखो छोटे छोटे छेद पाए जा रहे हैं, देख लो, अगर यहाँ नहीं दिखेंगे तो आगे पिक्चर लगा रखी है बड़ी बड़ी, वो भी दिखाऊंगा, ठीक है। The these animals are covered with a hard outside layer और स्केलेटन। इनका जो शरीर होता है वो कठोर आवरण और बाहरी कंकाल से ढका होता है, कठोर आवरण से इनका शरीर ढका होता है, ठीक है। These are non these are non motile animals attach to some solid support. देखो ये कहीं पे चलते नहीं हैं, कहीं पे नहीं जाती, एक जगह स्थिर रहते हैं, फिक्स रहते हैं, और ये एक किसी सॉलिड सपोर्ट से जुड़े रहते हैं। समुद्र के अंदर आप अगर डिस्कवरी वगैरह देखते होंगे तो इनको ज़रूर पाएंगे आप, क्योंकि ये ना कहीं जगह पर चिपके रहते हैं, हिलते नहीं हैं, वो जहाँ पे रहते हैं वहीं से पोषण ग्रहण करते हैं अपना, ठीक है, ध्यान रखना है। इस फाइलम के सभी जंतु खारे पानी मरीन में पाए जाते हैं, केवल स्पॉन्जिला ही मीठे पानी यानी फ्रेश वाटर में पाया जाता है। देखो ज़्यादातर ज़्यादातर जो होते हैं इस फाइलम के जीव वो समुद्री जीव होते हैं, मरीन एनिमल्स होते हैं, समुद्री जीव होते हैं, खारे पानी के जीव होते हैं, लेकिन इसमें सिर्फ स्पॉन्जिला है, इसमें एक एक्सेप्शन है यानी अपवाद है स्पॉन्जिला को लेकर। स्पॉन्जिला जो होता है वो मीठे पानी में फ्रेश वाटर में पाया जाता है, अदरवाइज सारे जितने भी हैं वो सारे कहाँ पाए जाते हैं, खारे पानी में, ठीक है। इसलिए स्पॉन्जिला को फ्रेश वाटर स्पंज भी कहा जाता है। ध्यान रखिए, अगर तुमसे पूछ ले कि फ्रेश वाटर स्पंज किसे कहा जाता है तो स्पॉन्जिला को ही फ्रेश वाटर स्पंज कहा जाता है, क्योंकि ये खारे पानी में नहीं मीठे पानी में पाया जाता है। Sponges have a water transport and canal system. देखो, और इनकी जो एक ना नाल प्रणाली होती है, इनमें एक ना वाटर ट्रांसपोर्ट करने की, वाटर फूड वगैरह एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाने की इनके कनाल प्रणाली यानी नाल प्रणाली होती है। यह नाल प्रणाली फीडिंग, श्वसन, उत्सर्जन और जनन में सहायक होती है। फीडिंग यानी खाने में, श्वसन यानी रेस्पिरेशन में, उत्सर्जन और जनन रिप्रोडक्शन वगैरह में, इन सब में ये सहायक होती है, ठीक है। तो एक्सकर्जन, उत्सर्जन यानी एक्सकर्जन और जनन में यानी रिप्रोडक्शन, इन सब में कौन सहायक होती है? इनकी कैनाल सिस्टम यानी नाल प्रणाली इनकी सहायक होती है, ध्यान रख लेना। एग्जाम्पल यूप्टेला You, Euplectella, Euplectella Sycon, Sycon देखो कौन की तरह दिख रहा है, ये कौन, इसमें आइसक्रीम भर के खा लो ऐसा दिखाई दे रहा है, लेकिन ऐसा होता नहीं है, ये समुद्री जीव है। साइकॉन और यूप्लेक्टेला अजीब नाम है बहुत ज़्यादा, ठीक है। इसके अलावा दो और हैं, ये है स्पॉन्जिला, ये देखो इस फ्रेश वाटर में पाया जाता है, इसी की बात की थी मैंने, स्पॉन्जिला। और एक है बाथ स्पंज, यूस्पंजिया, ये भी इसी का पार्ट है। ये एग्जाम्पल्स हैं, इनको याद रख सकते हैं, इसलिए चित्र में दिखाया गया है। और ओरिजिनल चित्र दिखाऊंगा, कार्टून वाले नहीं, कार्टून वाले कहीं कहीं यूज़ किए मैंने, अदरवाइज सारे ओरिजिनल किए हैं ताकि जल्दी याद हो जाए, ठीक है। इसके बाद आता है, एक मिनट रुक जाओ, इसके बाद जो अपना आता है वो आता है फाइलम सिलेंट्रेटा। सिलेंट्रेटा को कहते हैं प्रवाल जंतु, सिलेंट्रेटा ध्यान रख लेना। इस फाइलम को निडेरिया भी कहा जाता है, इसका जो नया नाम है, न्यू नेम है, वो निडेरिया है, ठीक है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। Some of these species live in colonies like coral. देखो कुछ इनमें ना समूह में रहते हैं, ग्रुप में रहते हैं, झुंड में रहते हैं, कॉलोनीज में रहते हैं, जिसे हम कोरल कहते हैं। कोरल एक एग्जाम्पल है सिलेंट्रेटा का जो कॉलोनीज में रहता है, कॉलोनीज मतलब ग्रुप में रहता है। While other have a solitary like spine, spawn या फिर हाइड्रा। कुछ ऐसे होते हैं जो सोलिटरी सिंगल रहते हैं, सोलो रहते हैं, अकेले रहते हैं, वो उसमें कौन आता है, हाइड्रा। हाइड्रा तो आप ऐसे ही याद रख सकते हो, अगर आप आपने एवेंजर वगैरह देखी हो तो उसमें हाइड्रा वगैरह भी होते हैं, तो उससे याद रख सकते हैं, उस नाम से ये नाम याद रख सकते हैं, ठीक है। इनका शरीर संगठीय स्तर उत्तकीय स्तर पर होता है, यानी जो इनका मैंने आपको लेवल्स ऑफ ऑर्गेनाइजेशन पढ़ाया था, एटॉम, ठीक है, एटॉम से मॉलिक्यूल, मॉलिक्यूल से आपका जो बनता है वो कोशिका, कोशिका से आपका बनता है उत्तक, उत्तक से आपका बनता है ऑर्गन, ऑर्गन से बनता है ऑर्गन से ऑर्गन सिस्टम, ठीक है। तो ये चीज़ मैंने सिखाई थी। तो इनका जो लेवल होता है और लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन होता है शरीर का, वो उत्तक के स्तर का होता है, टिश्यू लेवल का होता है, ध्यान रखना, ठीक है। इनके शरीर में खास प्रकार की कोशिका पाई जाती है जिसे दंश कोशिका कहा जाता है। खास प्रकार की कोशिका जिसे दंश कोशिका यानी इंग्लिश में इसको कहते हैं नेमेटोबलसस, नेमेटोब्लासस, ब्लास्टस, नेमेटोब्लास्टस, ठीक है, नेमेटोब्लास्टस कहते हैं दंश कोशिकाएं, ठीक है। किस इनके शरीर में जो खास प्रकार की जो सेल पाई जाती है उसको नेमेटोब्लास्टस या फिर दंश कोशिकाएं कहा जाता है, ठीक है। इन जंतुओं में रक्त नहीं होता, फिर भी ये रेस्पिरेशन यानी श्वसन करते हैं। इनमें खून नहीं पाया जाता लेकिन फिर भी ये रेस्पिरेशन करते हैं, ठीक है। स्ट्रेंज। इनमें श्वसन तंत्र, उत्सर्जन उत्सर्जन तंत्र और परिसंचरण तंत्र कुछ भी नहीं होता, ध्यान रख लेना। ना तो इनमें रेस्पिरेशन सिस्टम होता है, ना एक्सकर्जन सिस्टम होता है, ना सर्कुलेटरी सिस्टम होता है, फिर भी ये जीवित रहते हैं, ठीक है। इस फाइलम के ज़्यादातर जीव समुद्री होते हैं, मरीन होते हैं, लेकिन कुछ मीठे पानी यानी फ्रेश वाटर में पाए जाते हैं, जैसे हाइड्रा, ठीक है। हाइड्रा जो कि फ्रेश वाटर में पाया जाता है, ठीक है, ध्यान रख लेना इसको। ये रहे इसका जेलीफिश। देखो अगर आपको जेलीफिश लगे कि एक मछली है तो ध्यान रख लेना एक मछली नहीं है ये, ठीक है, ये मछली नहीं है, सिलेंट्रेटा में आता है, हाइड्रा बेसी में आता है, और एनिमोन ये इसी के एग्जाम्पल है, ठीक है। ये सिलेंट्रे ये एक मछली नहीं है जेलीफिश, याद रखना है। जा, जा बहुत सारी ऐसी जंतु है जिनके पीछे फिश लगा होता है लेकिन वो मछली नहीं होती, ठीक है। जैसे स्टारफिश, स्टारफिश मछली नहीं होती, जेलीफिश, जेलीफिश मछली नहीं होती, ठीक है। तो जेलीफिश क्या है? एक सिलेंट्रेटा। अब इसके बाद आता है फाइलम प्लेटीहेलमिन्थीज या फिर चपटे कृमि, चपटे या फ्लैट वॉर्म्स कहते हैं इनको, फ्लैट वॉर्म्स, फाइलम प्लेटीहेलमिन्थीज, ठीक है। इनका शरीर चपटा, कोमल और देह गुहा भित्ति, बॉडी कैविटी रहित होता है। इनमें बॉडी कैविटी नहीं पाई जाती, पहली बात तो देह गुहा मतलब बॉडी कैविटी इनमें नहीं पाई जाती। ये चपटे होते हैं और कोमल होते हैं, सॉफ्ट होते हैं और चपटे होते हैं, फ्लैट होते हैं, ठीक है। इनका शरीर द्विपार्श्व सममिति होता है। द्विपार्श्व सममिति का मतलब इंग्लिश में इसको द्विपार्श्व सममिति को कहते हैं बाइलेट bilateral bilateral symmetrical. Bilateral symmetrical का मतलब क्या होता है? बाइलेटरल सिमेट्रिकल का मतलब होता है आप किसी चीज को दो बराबर भागों में बांट सकते हैं, एक बराबर भाग लेफ्ट, एक बराबर भाग राइट। देखो ऐसे इस तरीके से। तो ये फ्लैट वॉर्म है, ये बाइलेटरी बाइलेटरियल सिमेट्रिकल हो गया, द्विपार्श्व सममिति हो गया, दो बराबर भागों में बट गया, ठीक है। ऐसे बहुत सारे जीव होते हैं जिनकी द्विपार्श्व सममिति होती है, यानी बाइलेटरियल सिमेट्रिकल होते हैं वो, ठीक है, आगे आएंगे, जिनको दो भागों में बांट के देखा जा सकता है, ठीक है। प्लेनेरिया को छोड़कर इस फाइलम के सभी जीव पैरास, पैरासाइटिक होते हैं, यानी परजीवी होते हैं। पैरासाइटिक का मतलब पता है? पैरासाइटिक का मतलब होता है जो किसी और पर निर्भर रहते हैं, जो किसी और से लेकर खाते हैं, ठीक है, किसी जीव पर, किसी पर भी निर्भर होते हैं। लेकिन इसमें जो प्लेनेरिया है, एक्सेप्शन है कि प्लेनेरिया है वो परजीवी नहीं है, पैरासाइटिक नहीं है। बाकी सारे इसके जो इस फाइलम के जितने भी जीव होते हैं वो सारे पैरासाइटिक होते हैं। पोषी से चिपकने के लिए, पोषी यानी देखो क्योंकि इसके सारे जीव पैरासाइटिक होते हैं तो ये किसी ना किसी पोषी से, पोषी कौन जो अपना भोजन खुद बनाए, उससे चिपकते हैं। और इसको उन जंतुओं से चिपकने के लिए इनमें चूषक या कंटक, सकर और हुक होते हैं। इनमें मैं दिखाऊंगा सकर और हुक आगे चित्र में कहाँ होते हैं, उससे इस पर चिपक जाते हैं और वहीं से अपना भोजन ग्रहण करते हैं, यानी फीडिंग करते हैं। इनका शरीर त्रिकोरक ट्रिप्लोब्लास्टिक होता है, यानी इनका उत्तक विभेदन तीन कोशिकीय स्तर से हुआ है। देखो टिश्यूज भी एकदम से नहीं बनते, टिश्यूज के अंदर भी कोशिकाएं होती हैं बहुत सारी। तो इनका जो इनका जो शरीर होता है वो ट्रिप्लोब्लास्टिक होता है। ट्रिप्लोब्लास्टिक का मतलब होता है तीन कोशिकाओं से एक उत्तक मिलकर बनता है। याद रखना, ट्रिप्लोब्लास्टिक का मतलब तीन कोशिकाओं से एक उत्तक मिलकर बना हुआ है, ठीक है, इस लेवल का होता है। इंग्लिश में भी पढ़ दूं, their tissue differentiation has taken place from three cellular level. तीन कोशिकीय स्तर से एक उत्तक बनता है, वही ट्रिप्लोब्लास्टिक कहलाता है, ध्यान रख लेना, इजी है। ट्रिप्लोब्लास्टिक त्रिकोरक, स्टार्टिंग में नहीं समझोगे, लेकिन जहां पे त्रिकोरक लिखा हो उसको ट्रिप्लोब्लास्टिक समझना, यानी तीन कोशिकाओं से एक उत्तक मिलकर बना है इनमें, याद रखना इजी है, ठीक है।
इनमें सीडीनुमा तंत्रिका तंत्र, लैडर टाइप नर्वस सिस्टम पाया जाता है। सीडीनुमा मतलब सीडी की तरह होता है, अगर मैं नेक्स्ट चित्र दिखाऊंगा तो उसमें देख लोगे आप लोग, ठीक है। उत्सर्जन यानी एक्सकर्शन के लिए खास प्रकार की कोशिकाएं पाई जाती है जिसे फ्लेम कोशिका या सोलेनोसाइटस कहते हैं। देखो इनमें फ्लेम कोशिका यानी फ्लेम सेल यानी सोलोनटाइ सोले सोलेनोसाइटस पाया जाता है। किसके लिए? एक्सकर्शन के लिए, उत्सर्जन के लिए, ठीक है। खास प्रकार की कोशिका होती है, इसको ध्यान रख लेना। ये इसके एग्जाम्पल देखो, इसका जो न्यूरॉन सिस्टम हो गया, ऐसे देखो सीडी नुमा, सीडी सीडी टाइप का, और क्लियर होता तो दिखाता। ये देखो सकर, चुक्षक और हुक, ठीक है, ये इस तरीके का होता है, इससे चिपक जाते हैं जीव पोषी से, जिनसे इनको भोजन प्राप्त करना होता है। ये इसके कुछ एग्जाम्पल है, प्लेनेरिया, लिवर फ्लूक और टैपवर्म। टैपवर्म मानव आंत में पाया जाता है, हमारे इंटेस्टाइन में पाया जाता है। ये सब किसी के ऊपर चिपक जाते हैं, खुद उससे पोषण ग्रहण करते हैं, यानी अपना न्यूट्रिशन वहाँ से ले लेते हैं, अपना फीडिंग वहाँ से कर लेते हैं, लेकिन उनको बीमार कर देते हैं, उनको रोग में डाल देते हैं। ध्यान रखना, ये भी हमारे शरीर में ही पाया जा सकता है, ठीक है। संघ एस्केल एसके हेलमिन्थीज और नेमेल्थी हेलमिन्थीज, ठीक है, इसको एसके हेलमिन्थीज भी कह सकते हैं, बेसिकली यही कहते हैं। इसका ये नाम है एसके हेलमिन्थीज, एच लगाना भूल गया हूँ, एसके हेलमिन्थीज और एसके एलमेंथीज दोनों में, दोनों कह सकते हैं, एक ही बात है, ठीक है। अब ये क्या होता है, इन्हें राउंड वॉर्म कहते हैं। अभी हमने पीछे क्या पढ़ा, प्लेटी हेलमिन्थीज यानी चपटे वॉर्म, चपटे क्रीमी, फ्लैट वॉर्म। अब ये है राउंड वॉर्म, गोल क्रीमी, ठीक है। इनका शरीर द्विपार्श्व सम्मित, वही बेलेट्रियल सिमेट्रिकल होता है, ठीक है, बेलेट्रियल सिमेट्रिकल। इनका शरीर त्रिकोरक यानी ट्रिप्लोब्लास्टिक होता है। ट्रिप्लोब्लास्टिक का मतलब मैं आपको बता चुका हूं, जिनका तीन कोशिकाओं से मिलकर एक उत्तक बना हो, ठीक है। ये जीव स्वतंत्र जीवी और परजीवी दोनों हो सकते हैं। These organism are both free living and parasitic. कुछ इसमें से स्वतंत्र जीवी होते हैं और कुछ होते हैं पैरासाइटिक यानी दूसरों पर निर्भर रहते हैं, ठीक है। इनकी देह गुहा बॉडी कैविटी को कूटसिलोम कहा जाता है, फैल्स सिलोम कहा जाता है, कूटसिलोम। याद रखना, पूछ लेगा किसकी देह गुहा यानी बॉडी कैविटी को कूटसिलोम यानी फॉल्स सिलोम कहा जाता है, तो वो संघ एल एल के हेलमिन्थीस के जीवों के बॉडी कैविटी को कहा जाता है। ये आते हैं इसके एग्जाम्पल कुछ, ठीक है। ये इस तरीके के एस्केरिस और वुचेरिया, ये गोल हैं, देखो राउंड है, ये राउंड वॉर्म है, ठीक है। अब इसके बाद आता है संघ एनेलिडा, संघ एनेलिडा, ठीक है। These animals, the animals of this phylum are aquatic और टेरेस्ट्रियल, फ्री लिविंग और समटाइम्स पैरासाइटिक। देखो इसके कुछ जीव जंतु पानी में रहते हैं, कुछ जमीन पर रह सकते हैं, कुछ परजीवी है और कुछ स्वतंत्र जीवी है, कुछ फ्री लिविंग है और कुछ पैरासाइटिक है, ठीक है।
एनेलिडा वर्ड लेमार्क ने दिया। कोई पूछ ले एनेलिडा वर्ड किसने दिया, बड़े बड़े कॉम्पिटिशन एग्जाम में पूछ सकते हैं, तो लेमार्क ने दिया, ठीक है। एनेलिडा जंतु द्विपार्श्व सममित और त्रिकोरक होता है, वही ट्रिप्लोब्लास्टिक होता है, बैलेट्रियल, बाइलेटरल, सॉरी बाइलेटरल है, बाइलेटरल और बाइलेटरल और ट्रिप्लोब्लास्टिक होता है। बाइलेटरल मतलब इसको दो भागों में बराबर बराबर काटा जा सकता है, बांटा जा सकता है। और ट्रिप्लोब्लास्टिक का मतलब क्या होता है कि इनकी जो तीन कोशिकाओं से मिलकर एक उत्तक बनता है, ठीक है। इनमें वास्तविक देह गुहा भी पाई जाती है, इनमें भी बॉडी कैविटी पाई जाती है। देह गुहा मतलब बॉडी कैविटी, ठीक है। इन जीवों में पाचन, उत्सर्जन, तंत्रिका तंत्र पाए जाते हैं। These organism have digestive excretory and nervous system, ठीक है। तो भाई इनमें पाचन तंत्र यानी डाइजेस्टिव सिस्टम और उत्सर्जन तंत्र यानी एक्स एक्सक्रीटरी सिस्टम और तंत्रिका तंत्र यानी नर्वस सिस्टम तीनों पाए जाते हैं, ठीक है। इनके शरीर में रिंग लाइक सेगमेंट्स होते हैं। Ring like ring like segment यानी छल्लेदार डिजाइन होते हैं इनके शरीर के अंदर, दिखाऊंगा मैं, ठीक है। ये देखो केचुए देखा आपने, छल्लेदार होते हैं ना, कभी देखना और रेंगते हुए दिखेंगे आपको हल्के हल्के केचुए, इनके अंदर छल्लेदार होते हैं। तो अर्थवॉर्म हो गया, लीच हो गया, लीच यानी जोंक हो गया, ये इसके एग्जाम्पल है कुछ, ठीक है, इसके कुछ एग्जाम्पल है। इसके बाद आता है फाइलम ऑर्थो ऑर्थ्रोपोडा, ये सबसे इंपॉर्टेंट फाइलम है। देखो ज़्यादातर क्वेश्चन ना अक्सर एग्जामिनर इसमें से घुसेड़ देता है, तो बहुत इंपॉर्टेंट फाइलम है, ठीक है। The word Arthropoda, arthropod means jointed legs, जुड़े हुए पैर। आर्थ्रोपोडा का मतलब होता है जुड़े हुए पैर, ठीक है। यह जंतु जगत यानी Animal kingdom का सबसे बड़ा फाइलम है। अगर तुमसे पूछ ले जंतु जगत यानी Animal kingdom का सबसे बड़ा फाइलम कौन सा है, तो वो आर्थ्रोपोडा है, ठीक है। इसमें द्विपार्श्व सममिति पाई जाती है और शरीर खंडयुक्त होता है। These animals are these animals are bilateral, symmetrical and segmented. खंडयुक्त होता है, ठीक है, टूटा हुआ होता है, टूटा हुआ मतलब कुछ भागों में विभाजित होता है, ठीक है। और द्विपार्श्व सममिति यानी इनको दो भागों में काट कर देखा जा सकता है, ठीक है। इनमें खुले परिसंचरण तंत्र पाया जाता है, अतः रक्त वाहिकाओं में नहीं बहता। इनमें क्या होता है, खुला परिसंचरण तंत्र पाया जाता है और इसी वजह से इनका जो रक्त है वो वाहिकाओं में नहीं बहता। रक्त वाहिका होती है ना हमारे अंदर, उसमें नहीं बढ़ता। इस इंग्लिश में देख लेते हैं। There is an open circulatory system and so the blood does not flow in well defined blood vessels. Blood vessels यानी रक्त वाहिकाओं में इनका रक्त नहीं बहता क्योंकि इनमें खुला परिसंचरण तंत्र यानी ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम पाया जाता है, ठीक है। Their body is divisible into head, ठीक है, इनकी जो बॉडी होती है वो सिर, वक्ष और उदर में विभाजित होती है। किसमें विभाजित होती है? सिर, वक्ष और उदर, यानी head, thorax and abdomen. Thorax का मतलब होता है छाती एक तरीके की, ठीक है। तो इनका सिर, छाती यानी वक्ष और एब्डोमेन यानी उदर, पेट वगैरह के इस, इस उसमें विभाजित होता है, ठीक है। इनकी देह गुहा बॉडी कैविटी हिमोसील कहलाती है। कोई पूछ ले ऑर्थ्रोपोडा की बॉडी कैविटी क्या कहलाती है, तो हिमोसील कहलाती है। मैं इसके बारे में अच्छे से दिखाऊंगा, इनकी पिक्चर वगैरह, काफी इनकी पिक्चर है।
इन जीवों में श्वसन क्रिया शारीरिक सतह, गिल, श्वसन नालियों नलियों द्वारा होता है। देखो इनमें रेस्पिरेशन किस किस के द्वारा हो सकता है, एक तो इनकी जो बॉडी सरफेस होता है, बॉडीली सरफेस यानी इनकी त्वचा जो हो गई उससे बॉडी सरफेस, दूसरा इनके गिल्स से, और तीसरा इनकी रेस्पिरेटरी ट्यूब से यानी श्वसन नालिका नलियों से। इन तीनों से इनमें रेस्पिरेशन हो सकता है यानी श्वसन हो सकता है। अब इसके अंदर एग्जाम्पल देखो, ऑर्थ्रोपोडा में ना बहुत सारे कीट आते हैं, कीड़े मकोड़े भी बहुत सारे आते हैं, ठीक है। ज़्यादातर इसमें कीड़े मकोड़े पाए जाएंगे, इंसेक्ट्स इसमें बहुत ज़्यादा पाए जाएंगे, बहुत ज़्यादा इंसेक्ट्स। और ये देखो भाई, ये पानी में भी रह सकते हैं, ठीक है, टेरेस्ट्रियल भी होते हैं और कुछ हवाओं में भी विचरण करते हैं, तो हर जगह पाए जा सकते हैं, ठीक है। इंपॉर्टेंट बता दो एक चीज़, देखो इनके अंदर क्योंकि इंसेक्ट आते हैं, लेकिन मक, मकड़ी जो होती है ना वो इंसेक्ट वर्ग में नहीं आती, क्योंकि देखो इंसेक्ट का मतलब क्या होता है, जिसके छः, तीन जोड़ी पैर हो यानी छः पैर हो टोटल। जिन इंसेक्ट आप नोटिस करना, कॉकरोच नोटिस कर लो, कोई और चीज़ नोटिस कर लो, उनके ना छः पैर पाए जाएंगे, लेकिन मकड़ियों के आठ पैर पाए जाते हैं, यानी जिसके भी आठ पैर या उससे ज़्यादा पैर पाए जाते हैं वो इंसेक्ट नहीं कहलाता। तो मकड़ी एक कीट नहीं है, इंसेक्ट नहीं है, बाकी सारे इंसेक्ट है। या इसके एग्जाम्पल हो गए पेलीमोन, इसको झींगा कहते हैं, एक तरीके की मछली होती है लेकिन ये मछली नहीं है, ऑर्थ्रोपोडा में आता है ये, इसको खाया जाता है, बड़े चाव से चाइनीज़ लोग इसको खाते हैं। एनेरिया यानी मकड़ी यानी स्पाइडर, इसको भी खाते हैं चाइनीज़ लोग। प्लेनेमेनियस यानी बिच्छू, इसको भी चाइनीज़ लोग खाते हैं। ऑर्थ्रोपोडा में ऑलमोस्ट जितने भी आते हैं उनको सारे चाइनीज़ लोग खाते हैं, भोजन युक्त पदार्थ होते हैं, ठीक है। पेरीप्लेनेट यानी कॉकरोच, तिलचट्टा लड़कियों का फेवरेट, ठीक है। मस्का यानी हाउस फ्लाई यानी घर की मक्खी। स्कोलोपेंड्रा यानी शतपाद यानी कान खरूज, कान खजूरा, और इसको कौन नहीं जाता, बटरफ्लाई, ठीक है, बटरफ्लाई, ठीक है। तो इसके कुछ एग्जाम्पल है। इसके बाद आता है संघ मोलास्का। देखो ऑर्थ्रोपोडा समझ में आ गया, इजी था, इतना ज़्यादा मुश्किल नहीं है। इसके बाद आता है संघ मोलास्का यानी फाइलम मोलास्का, ठीक है। इस फाइलम का नाम जोस्ट, जॉस्टन ने 1650 में दिया था, ठीक है। They are essentially aquatic, mostly marine, few fresh water and some terrestrial form. देखो इनमें से कुछ तो पाए जाते हैं जलीय, ये इसमें से ज़्यादातर तो पानी के अंदर पाए जाते हैं, लेकिन कुछ समुद्री हो सकते हैं, इसमें से पानी के अंदर भी समुद्री हो सकते हैं, कुछ पाए जाते हैं फ्रेश वाटर में और कुछ ज़मीन पर भी पाए जाते हैं, ठीक है। तो मोलास्का भी लगभग तीनों जगह मिल जाते हैं, तीन नहीं मतलब हवा में नहीं, मतलब समुद्री वाटर में यानी मरीन वाटर में या समुद्री वाटर में, और फ्रेश वाटर में यानी मीठे जल में और ज़मीन पर, ठीक है। यह Animal kingdom का दूसरा सबसे बड़ा फाइलम है, याद रखना, दूसरा सबसे बड़ा फाइलम है ये। ऑर्थ्रोपोडा पहला, उसमें सारे लगभग सारे इंसेक्ट आ जाते हैं, टू थर्ड कवर करता है वो Arthropoda. Their body is covered with shell made up of calcium carbonate. इनमें शेल पाई जाती है, याद रखना, इनमें कवच शेल पाई जाती है, शेल इनकी जो बॉडी होती है शेल से कवर होती है जो कैल्शियम कार्बोनेट की बनी होती है।
हीमोसाइनिन की वजह से इनका खून रंगहीन हरा या नीला हो सकता है। अब आपको गेस करो ऑक्टोपस का खून कैसा होता है, कहते हैं नीला समथिंग कुछ ऐसा होता है। तो हीमोसाइनिन की वजह से इनका जो खून होता है या तो रंगहीन होता है, उनमें कोई रंग ही नहीं होता, या तो हरा होता है या तो नीला होता है, ठीक है। In these organisms respiration occur through the gills और लंग्स। इनमें श्वसन किसके द्वारा होता है? गलफोड़ों यानी फेफड़ों के द्वारा और गिल्स के द्वारा होता है, गिल्स और फेफड़ों के द्वारा होता है इनमें श्वसन यानी रेस्पिरेशन। इसके कुछ एग्जाम्पल स्नेल हो गया, पाइला, सॉरी पाइला को स्नेल ही कहते हैं एक तरीके का, ये इसका कवच हो गया, ठीक है, पाइला का ही कवच है ये। और ये ऑक्टोपस हो गया, ठीक है, इसको डेविल फिश भी कहा जाता है, लेकिन ये फिश नहीं है, ऑक्टोपस फिश नहीं है, ऑक्टोपस मोलास्का में आता है, ठीक है। ये स्नेल हो गया, लैंड स्नेल हो गया, इसके जो कवच होता है ये पाइला इसको कहते हैं स्नेल को, घोंगा, ठीक है। काइटॉन हो गया, यूनियो हो गया, ठीक है। इसके बाद आता है नेक्स्ट, आई होप आपको मोलास्का समझ में आ गया होगा, मोलास्का में इतना ज़्यादा कुछ था नहीं, ठीक है। इसके बाद आता है phylum echinoid Echinodermata, phylum Echinodermata ये भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। In Greek echinos means hedgehog, spiny mammal, कांटेदार स्तनपायी। देखो इन ग्रीक इकाइनोस का मतलब होता है हेजहॉग यानी स्पाइनी मैमल, कांटेदार स्तनपायी, एंड डर्मा मीन्स स्किन। तो इस पूरे का इकाइनोडर्मेटा का मतलब हो गया कांटेदार, जिसके शरीर पे कांटे हो ऐसा जंतु, ठीक है। तो कांटेदार त्वचा वाला जीव किसको कहते हैं? इकाइनोडर्मेटा। पूछ रहे तुमसे इकाइनो कांटेदार त्वचा वाला जीव किसे कहते हैं? इकाइनोडर्मेटा को कहते हैं, ठीक है, ग्रीक वर्ड में। These are free living money marine animals, ये मुक्त जीवी समुद्री जंतु ये समुद्र में पाए जाते हैं, ठीक है। They are triploblastic and have coelom cavity. देखो इन एक, एक तो ये त्रिकोरकी होते हैं, त्रिकोरकी मतलब ट्रिप्लोब्लास्टिक यानी तीन कोशिकाओं से इनकी एक उत्तक बनता है, और इनमें देह गुहा पाई जाती है यानी सिलोम कैविटी पाई जाती है, ठीक है, ध्यान रखने ना, बॉडी कैविटी कह लो, सिलोम कैविटी कह लो। They also have, they also have peculiar water driven tube system that they use for moving around. देखो इनके अंदर जल संवहन, जल संवहन नाल तंत्र पाया जाता है, जल संवहन नाल तंत्र यानी peculiar water driven tube system, इसके द्वारा ही ये अपना चलन करते हैं। जैसे अपन लोग पैर से चलते हैं वैसे ये लोग जल संवहन नाल तंत्र के द्वारा चलते हैं, विचरण करते हैं। देखो मैंने आज स्पीड थोड़ी स्लो इसलिए रख रखी है ताकि इसको थोड़ा ढंग से समझ सके, ठीक है, ध्यान रखना, थोड़ा स्लो इसलिए बोल रहा हूँ ताकि आपके दिमाग में ये चीज़ें घुसती चली जाए, ठीक है। इसमें कैल्शियम कार्बोनेट का कंकाल और कांटे पाए जाते हैं। जब इनके शरीर पे जो कांटे और स्केलेटन होता है ना, इनका जो स्केलेटन और कांटे जो होते हैं इनके शरीर पे वो कैल्शियम कार्बोनेट के बने होते हैं, ध्यान रख लेना। अब देखो एंडिडोन यानी पंख तारा, फेदर स्टार, ये हो गया इसका एग्जाम्पल। इकाइनोस समुद्री आर्चिन, ये इसका एग्जाम्पल हो गया, ठीक है। इसके अलावा होलोथूरिया यानी समुद्री खीरा, खाने वाला बिल्कुल नहीं है, ध्यान रख लेना। और एस्टीरियस यानी स्टारफिश, तारा मछली। अब ये स्टारफिश हो गया, तारा मछली हो गया, क्या ये एक मछली है? नहीं, ये एक मछली नहीं है, ध्यान रख लेना, इकाइनोडर्मेटा में आता है ये। अब यहाँ तक खत्म हो गया उन लोगों का सफ़र जिनके किसी भी जीवन के काल में हड्डियाँ मौजूद नहीं होती। आपको क्या यहाँ पे स्पाइनल कॉर्ड देखने को मिल रही है? ऐसे जितने ही पीछे अभी तक चित्र दिखा है उनमें स्पाइनल कॉर्ड देखने को नहीं मिलती। कभी चींटी को मार के देखा है? जो ऑर्थ्रोपोडा में आती है चींटी, घर की जो चींटियाँ होती है ऑर्थ्रोपोडा में आती हैं, कभी उसको बचपन में मार देते हैं ना, काट देते हैं, मार देते हैं, जब बचपन में दिमाग नहीं होता इतना, तो उसमें क्या होता है, कभी उसमें हड्डी पाई है तुम लोगों ने, स्पाइनल कॉर्ड पाई है? नहीं, क्योंकि इनमें स्पाइनल कॉर्ड होती ही नहीं है, वो नॉन कॉर्ड कॉर्डेट्स होते हैं, ठीक है, आकोशी आकशेरुकी होते हैं वो, उनमें रीढ़ की हड्डी पाई नहीं जाती। तो अभी तक जितना अपन ने पढ़ा वो इनका सफ़र यहीं पर ख़त्म होता है। अब ये थे, देखो इस पर सारे एग्जाम्पल है, इनमें देख लो, चाहे म, ये मक्खी देख लो, चाहे ये क्रैब देख लो, चाहे ये अपना ये कान खजूरा देख लो, चाहे ये केचुआ देख लो, ठीक है, ये स्पंज देख लो, इनमें किसी में भी ये, चाहे ये जो आपका ये शंख हो गया ये देख लो, इनमें किसी में भी क्या आपको सी अर्चिन देख लो, इनमें किसी में से भी क्या आपको बैकबोन दिखाई दे रही है? नहीं। तो ये विदाउट बैकबोन्स है, एनिमल विदाउट बैकबोन्स, जिनके बारे में हमने पढ़ा, नॉन कॉर्डेट्स थे ये अभी तक। अब जो पढ़ने वाले हैं वो है कॉर्डेट्स, वर्टिब्रेट्स। वर्टिब्रेट्स कह लो, ये रे वर्टिब्रेट्स यहाँ पे लिखा हुआ है, वर्टिब्रेट्स कह लो या नॉ कॉर्डेट्स कह लो, इनमें कहीं ना कहीं रीढ़ की हड्डी पाई जाती है। इनमें भी, इनमें भी, इनमें भी, इनमें भी, इनमें भी, इनमें भी और इनमें भी, ये तो अपन खुद है, ठीक है। तो हम सब में रीढ़ की हड्डी पाई जाती है। अब इसका एक्सरे देख लो एक बार, ये देखो, ये एक्सरे देखो, इनमें रीढ़ की हड्डी है। पक्षी वर्ग मैमलिया, मत्स्य वर्ग यानी मछली वर्ग, ये हमारा जो ये मेंढक वगैरह हो गए, ये एम्फीबियंस उभयचर, और ये हमारा रेप्टिलिया सांप, सब में हड्डी पाई जाती है, ठीक है, ध्यान रख लेना इस चीज़ को। इसीलिए हम इसको कॉर्डेट्स कहते हैं, वर्टिब्रेट्स कहते हैं, यानी संघ कॉर्डेट्स कहते हैं, कशेरुकी। इसके अंदर ये क्लास में बढ़ जाते हैं, मैमलिया हो गया, पिसीज हो गया, एव्स हो गया, ठीक है, रेप्टिलिया हो गया, एम्फीबियंस हो गया, पांच क्लास में बढ़ जाते हैं। अब पढ़ते हैं पहले मत्स्य वर्ग के बारे में, पहले हम इसको पढ़ेंगे, ध्यान रख लेना, इन पांचों वर्ग को एक एक करके अलग अलग तरीके से पढ़ेंगे। पहले हम पढ़ेंगे मत्स्य यानी पिसीज वर्ग, क्लास पिसीज, ये फाइलम नहीं है, क्लास में है, वर्ग में बटे हैं, ठीक है। देखो मछलियाँ कुछ फ्रेश वाटर में रहती हैं और कुछ पाई जाती है मरीन यानी समुद्र में पाई जाती है, सीज में पाई जाती है और कुछ पाई जाती है फ्रेश वाटर में, ठीक है। सबके अपने अपने तरीके से रहने के फंडे हैं, ठीक है। इनकी त्वचा यानी स्किन शल्क से कवर होती है, इसी वजह से मछलियाँ शाइन करती है। इनमें शल्क होती है, इसी वजह से मछलियाँ देखते हो ना शाइन करती रहती है। अपन के ऊपर भी शल्क होती तो अपन लोग भी शाइन करते, ठीक है।
कुछ फ्रेश, अ, कुछ फिश का एंडोस्केलेटन, एंडोस्केलेटन ये अंतःकंकाल, जो कुछ फ्रेश का अंतःकंकाल कार्टिलेजिनिस, कार्टिलेजिनिस यानी नरम हड्डी का होता है जैसे शार्क, और कुछ फिश का एंडोस्केलेटन बोनी यानी हड्डीदार होता है। मैं एक बात बता दूं, एक चीज़ ध्यान रख लेना कि कुछ में एंडोस्केलेटन, एंडोस्केलेटन यानी अंतःकंकाल, इन, इन दोनों में अंतःकंकाल पाया जाता है, लेकिन इसमें हड्डियां नहीं पाई जाती। कहा जाता है डॉग फिश यानी शार्क में हड्डियां नहीं पाई जाती। इनकी जो उपस्थि होती है, उपस्थि यानी कार्टिलेजिनस जो होती है वो नरम हड्डी की बनी होती है, जबकि इनमें क्या होती है, कुछ मछलियाँ ऐसी होती हैं उनकी बोनी होती है यानी हड्डीदार होती है। तो अंत, फिशों का अंतःकंकाल यानी एंडोस्केलेटन भी दो पार्ट का बटा होता है, एक उपस्थि वाला और एक अस्थि वाला यानी बोनी, बोनी यानी हड्डीदार। कुछ मछलियाँ हड्डीदार होती हैं, उनमें हड्डियाँ पाई जाती है, लेकिन अगर आप शार्क को काटो तो इनमें हड्डियाँ नहीं पाई जाएगी। ये नरम हड्डी वाले होते हैं, बिल्कुल ना के बराबर हड्डी, ठीक है, जिसको हम कहते हैं इंग्लिश में कार्टिलेजिन्स, कार्टिलेजिन्स, ठीक है, ध्यान रख लेना, इस चीज़ को याद रखना, ठीक है। They use gills for respiration, और श्वसन के लिए गिल का प्रयोग करते हैं, हम सबको पता है, क्योंकि ये पानी से बाहर आ नहीं सकते। लेकिन क्या आप जानते हो कि जो हमारा डॉल्फिन हो गई वो मछली नहीं है, और जो हमारी वेल हो गई, ब्लू वेल, वो भी मछली नहीं है, वो एक मैमल है, क्योंकि वो अपने बच्चों को दूध पिलाती हैं और वो कभी-कभी सतह के ऊपर आके वो फेफड़ों से श्वसन करती हैं। कितनी मज़े की बात है कि अभी तक हम लोग जो समझते थे, अगर हमने ना पढ़ा हो तो अभी तक हम लोग समझते होंगे कि भाई देखो वेल भी मछली है, डॉल्फिन भी मछली है, लेकिन ऐसा नहीं है। डॉल्फिन और मेल, जो डॉल्फिन और वेल जो है वो स्तनपायी है यानी मैमल है, यानी वो लोग अपने बच्चों को दूध पिलाने की क्षमता रखते हैं और वो श्वसन फेफड़ों के द्वारा करते हैं समुद्र के ऊपर। कभी तुमने देखोगे ना, वेल सीधा ऊपर आती है और फिर नीचे चली जाती है, डॉल्फिन ऊपर आती है फिर नीचे चली जाती है, ठीक है। तो क्योंकि वो बाहर आके हवा से श्वसन करते हैं फेफड़ों से, और बाकी ये सब कैसे करते हैं, गिल्स से करते हैं, ठीक है। मछलियाँ अपनी मांसल पूंछ, मांसल पूंछ यानी मस्कुलर टेल का प्रयोग करके, प्रयोग तैरने के लिए करती है, और इनका शरीर धार रेखीय होता है। इनका शरीर जो होता है स्ट्रीमलाइंड, स्ट्रीमलाइंड होता है, यानी धारा होती है इनके शरीर में। मछलियों के शरीर में धारा नहीं होती, रेखाएं होती हैं बहुत सारी। तो देखो इसमें रेखाएं दिख रही हैं, यहाँ पे भी बहुत सारी धारा दिख रही है। तो ये धार रेखीय होता है। मांसल प्रयोग, मांसल पूंछ का प्रयोग यानी मस्कुलर टेल का प्रयोग तैरने के लिए करता है। मछली जब घूमती है तो तैरती नहीं ऐसे ऐसे करके टेढ़ा टेढ़ा। दे आर कोल्ड ब्लडेड, असमतापी and their hearts have only two chambers. इनके दिल में सिर्फ दो ही कमरे होते हैं, टू चेम्बर हार्ट होता है, और ये असमतापी यानी कोल्ड ब्लडेड होते हैं। कोल्ड ब्लडेड का मतलब होता है कि अगर वातावरण गर्म तो आप भी गर्म, और वाता-, वातावरण ठंडा तो आप भी ठंडे, यानी मौसम अगर ठंडा है तो आप भी ठंडे हो गए, मौसम गर्म तो हम, आप भी गर्म हो गए। लेकिन हम इंसानों के साथ ऐसा नहीं होता, हम गर्म रहते हैं हमेशा, हम वार्म रहते हैं, इसलिए हम वार्म ब्लडेड हैं। पक्षी जो है वो वार्म ब्लडेड हैं, लेकिन जो मछलियाँ होती है वो कोल्ड ब्लडेड होती हैं। एम्फीबियंस होते हैं कोल्ड ब्लडेड होते हैं, ठीक है। रेप्टाइल्स होते हैं कोल्ड ब्लडेड होते हैं, ठीक है। सिर्फ पक्षी यानी एव्स और हम यानी मैमल्स वार्म ब्लडेड होते हैं, ठीक है। वार्म ब्लडेड क्यों? क्योंकि हम हमेशा गर्म रहते हैं, लेकिन जो कोल्ड ब्लडेड है वो मौसम के अनुसार बदलते हैं। मौसम गर्म तो वो भी गर्म, मौसम ठंडा तो वो भी ठंडा, ठीक है। और इनके हार्ट में सिर्फ दो चेम्बर होते हैं, इनका दिल दिखाता हूँ, ये रहा इनका दिल। एक होता है इनमें एट्रियम यानी अलिंद, हिंदी में एट्रियम को अलिंद कहते हैं, और वेंट्रिकल यानी निलय। अलिंद और निलय, एक अलिंद पाया जाता है और एक निलय पाया जाता है, ध्यान रख लेना। चलो ये इसके कुछ एग्जाम्पल है। एक्लर फिश, इसके यहाँ पे बत्तीस ही होती है, ठीक है। मैंडोरिन फिश और लायन फिश। इसके अलावा और, और एग्जाम्पल यानी विद्युत रे, टॉर्पीडो, इलेक्ट्रिकल रे या विद्युत रे यानी टॉर्पीडो, स्टिंग रे, दंश रे कहते हैं इसको, और स्कोलियोडॉग, स्कोलियोडॉन, देखो इसका नाम स्कोलियोडॉन, शार्क को डॉग फिश कहा जाता है या फिर स्कोलियोडॉन, इसके नाम के पीछे डॉन लगा है, यानी एक तरीके का भाई डॉन ही है, जहाँ घूमता है समुद्र के अंदर वहाँ सारे भग जाते हैं, ठीक है। तो शार्क का नाम स्कोलियोडॉन इसका साइंटिफिक नेम है और इसको डॉग फिश भी कहा जाता है। इसके अलावा लोबिया, लेबियो रोहिता, ये भी एक मछली काफ़ी खाई जाती है। और दरियाई घोड़ा, मेल हिप्पोकैम्पस। अब देखो घोड़ा, घोड़ा तो ज़मीन पर दौड़ता है, लेकिन असल में एक मछली है, दरियाई घोड़ा हिप्पोकैम्पस। इसके अलावा एक्सोसीटा, एक्सोसीट और ये अपना लास्ट में, ठीक है, एनाबास। ये कुछ ऐसी मछलियाँ हैं जिनके एग्जाम्पल हैं और मैंने बता दिया आपको। ये फ्लाइंग फिश भी कहते हैं इसको। इसके बाद आता है एम्फीबियंस, जल स्थलचर यानी उभयचर होते हैं, एम्फीबियंस होते हैं, ज़मीन पे भी रह सकते हैं और पानी में भी रह सकते हैं, ठीक है। इसमें मेंढक वगैरह को, फ्रॉग और टॉड को ज़्यादा मान्यता मिली पड़ी है इसमें, ठीक है। Amphibians need both water and land to survive. देखो कहते हैं लोग कि एम्फीबियंस वाटर और पानी दोनों जगह रह सकते हैं, वाटर और लैंड दोनों जगह रह सकते हैं, लेकिन मैं ऐसा कहता हूँ कि ये दोनों जगह मजबूरी में रहते हैं क्योंकि इनको सर्वाइवल के लिए दोनों जगह ज़रूरी होती है। इनको लैंड और वाटर दोनों ही ज़रूरी होती है। वाटर किस लिए? क्योंकि अंडे अपने लैंड पे नहीं देते, अपने अंडे वाटर पे देते हैं, ध्यान रखना, वाटर के अंदर देते हैं, क्योंकि इनके अंडों में जैसे मुर्गी के अंडे होते हैं उस पर कवच पाया जाता है, उसको फोड़ के तो अंदर वाला मामला निकालते हैं, ठीक है, जो तरल होता है, लिक्विड होता है, उसको ही तो बनाते हैं, लेकिन इनके जो अंडे होते हैं उन पर कोई ऐसा कवच पाया नहीं जाता, ठीक है, तो पानी के अंदर देते हैं, अगर पानी के बाहर देंगे तो डिहाइड्रेशन का खतरा रहता है, ठीक है। Amphibians lay their eggs in water to avoid dehydration. निर्जलीकरण को अवॉइड करने के लिए अपने अंडे पानी में देते हैं। क्यों? क्योंकि इनके अंडे में जैसे मछली मछली कह रहा हूँ, मुर्गी के अंडे हो गए या पक्षी के अंडे हो गए, उसमें कवर होता है, ठोस कवर होता है, लेकिन इनके अंडों में कोई ऐसा ठोस कवर नहीं होता प्रोटेक्शन के लिए। तो क्या होता है, अगर ये पानी के बाहर अंडे देते हैं तो इनका डिहाइड्रेशन हो जाता है अंडों का, पानी जो उनमें इनके अंडों में जो तरल पदार्थ घूम रहा होता है वो वाष्पीकृत हो जाता, दिक्कत हो जाती, तो इस वजह से पानी के अंदर ही देता है ताकि सूर्य से इनको हानि ना हो, सन से।
एम्फीबियंस आर कोल्ड ब्लडेड, यानी ये असमतापी होते हैं। ये भी अगर मौसम गर्म तो ये गर्म, मौसम ठंडा तो ये ठंडे। इनकी त्वचा पर शल्क, बाल या पंख नहीं होते। That's why the skin of amphibians is smooth and moist. ठीक है, इनमें इनकी जो त्वचा होती है चिकनी और चिपचिपी होती है। किसकी वजह से? क्योंकि ना तो इन पे शल्क पाए जाते हैं, ना बाल और ना फैदर पाए जाते हैं। इस वजह से ये स्मूथ और मॉइस्ट होते हैं, बिल्कुल चिपचिपे से होते हैं, मुलायम होते हैं। Their heart is three chambered, two atrium and one ventri ventricle. इसमें दो एट्रियम और एक वेंट्रिकल पाए जाते हैं। लेकिन आपको बता दूं, जब इनका जो लार्वा होता है उसमें जो हार्ट होता है वो दो चेम्बर का होता है, लेकिन जब ये बड़े हो जाते हैं तो इनका हार्ट तीन चेम्बर का बन जाता है। तो यानी इनमें दो एट्रियम और एक वेंट्रियल यानी वेंट्रिकल यानी निलय पाया जाता है। इनमें श्वसन त्वचा और फेफड़ों से होता है। Respiration is through gills, lungs and skin. देखो, एक तो एक गिल्स से कर सकते हैं और एक अपने लंग्स से कर सकते हैं, फेफड़ों से, क्योंकि ये बाहर आएंगे तो फेफड़ों से श्वसन करेंगे, और स्किन से भी करते हैं। ठीक है, लेकिन इनका जो लार्वा होता है ना, टेडपोल लार्वा जो होता है ना, वो अपना रेस्पिरेशन गिल्स से करता है। जो इनके लार्वे होते हैं वो रेस्पिरेशन गिल्स से करते करते हैं, क्योंकि लार्वे पानी के अंदर होते हैं, जब ये पूरे बन जाते हैं तभी तो बाहर आते हैं। इनको एम्फीबियंस क्यों कहा, देखो एम्फीबियंस, और इनमें से बहुत लोगों की पूंछ भी होती है दल जल स्थलचर की, लेकिन इन मेढक वगैरह की पूंछ भी होती है, लेकिन ये अपनी पूंछ हटा देते हैं। ठीक है, कुछ लोग नहीं हटाते। अब देखो इनका हार्ट का स्ट्रक्चर देख लो, राइट एट्रियम, लेफ्ट एट्रियम यानी दायां और बायां अलिंद और निलय वेंट्रिकल। ठीक है, ये इनका हार्ट हो गया। अब कुछ एग्जाम्पल देख लो, ये फ्रॉग हो गया, सेलेमेंडर हो गया और टॉड हो गया, ये इसके फेमस एग्जाम्पल है तीन तो। ठीक है, क्लास रेप्टिलिया, वर्ग सरीसृप। अब इसमें रेंगने वाले होते हैं। अब देखो रेंगने का मतलब तो हम समझते हैं जैसे सांप रेंगता है सिर्फ वही रेंगता है, लेकिन नहीं, स्टेप बाय स्टेप जो चलता है, पहले एक आगे बढ़ा है फिर दूसरा आगे बढ़ा है, एक आगे दूसरा आगे, एक आगे दूसरा आगे, एक आगे दूसरा आगे, तो ये भी एक तरीके का रेंगना ही होता है। जैसे अपना मगरमच्छ नहीं देखा तुमने, वो भी रेंगता है। ठीक है, गिरगिट भी रेंगता है। और मैं बताऊं सबसे बदनाम वर्ग है ये, सबसे बदनाम क्लास है ये। अब मैं इसको सबसे बदनाम क्लास क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि देखो ज़्यादातर मुहावरे ना बदनामी वाले इन्हीं के ऊपर बने पड़े हैं। आस्तीन का सांप, घड़ियाली आंसू, गिरगिट की तरह रंग बदलना, तो ये पूरा वर्ग पूरी तरीके से बदनाम हो रखा है। अगर इसका सांप देख लो तो आस्तीन का सांप, ठीक है, कई के मूवीज़ में साला सांप पाल रहा था मैं। इसका जो मगरमच्छ हो गया, घड़ियाली आंसू मत बहा, ठीक है, और गिरगिट की तरह रंग बदलता है, गिरगिट की तरह रंग बदलती थी या गिरगिट की तरह रंग मत बदल, तो ये सबसे बदनाम वर्ग है। तो इसी तरीके से इस वजह से इसको याद रख सकते हो तुम। रेप्टाइल में ज़्यादातर बदनाम वर्ग वाले आते हैं जिन पे ज़्यादा से ज़्यादा मुहावरे बने पड़े हैं। ठीक है, दे आर नोन, ये एक मैंने फन फैक्ट फन फैक्ट मैंने जो कल नोटिस किया था वही बताया, ठीक है, इससे आप याद रख सकते हो। They are known as reptiles because they move by crawling, ये रेंगते हैं इसी वजह से इनको रेप्टाइल्स कहते हैं, ठीक है।
ये असमतापी जंतु हैं और इनका शरीर शल्कों से ढका होता है, ठीक है। These animals are cold cold blooded and their body is covered with scales. देखो शल्क से ढका होता है, ठीक है, और ये कोल्ड ब्लडेड होते हैं। कोल्ड ब्लडेड का मतलब वातावरण गर्म तो ये गर्म, वातावरण ठंडा तो ये ठंडे, और हम वार्म ब्लडेड होते हैं, ठीक है। दे ब्रीथ थ्रू लंग्स, इनमें जो श्वसन होता है फेफड़ों के द्वारा होता है, ये श्वसन फेफड़ों के द्वारा होता है इनके अंदर, ठीक है। While most of them have three chambered heart, crocodiles have four chambered heart. देखो इनके ज्यादातर रेप्टाइल में मोस्टली सभी में तीन चेंबर वाला यानी तीन कक्ष वाला हार्ट होता है, हृदय होता है, थ्री कक्षीय हृदय, तीन कक्ष वाला हृदय होता है। लेकिन क्रोकोडाइल एक ऐसा है जिसमें चार कक्षीय हृदय पाया जाता है, फोर चेंबर हार्ट पाया जाता है। ध्यान रखना इस चीज को, क्रोकोडाइल का हार्ट चार कक्षीय होता है, फोर चेंबर्ड हो सकता है, पूछ लेते हैं क्योंकि देखो अगर आप पढ़ोगे तो आपको पढ़ाएंगे कि भाई रेप्टाइल में तो थ्री चेम्बर हार्ट होता है, हार्ट होता है, लेकिन एक एक्सेप्शन है। एक्सेप्शन ये है कि क्रोकोडाइल का हार्ट जो होता है, जो घड़ियाल होता है, मगरमच्छ होता है, उसका जो हृदय होता है वो चार कमरों में बटा होता है, चार कक्षीय होता है, दो अलिंद और दो निलय, यानी दो एट्रियम और दो वेंट्रिकल, ठीक है। They lay eggs with tough cover, ये अंडे देते हैं कठोर कवच वाले, इसीलिए इनके अंडे, सांप के अंडे नहीं देखे, सांप के अंडे, मगरमच्छ के अंडे, इनके अंडे में कवच होता है, ठोस कवच होता है। जबकि मेंढक वगैरह जो एम्फीबियंस होते हैं वो पानी के अंदर देते थे क्योंकि उनमें ठोस कवर होता ही नहीं था, ठीक है। सबसे बड़ा सरीसृप रेप्टाइल डायनासोर था, ध्यान रखना डायनासोर एक रेप्टाइल था, सबसे बड़ा रेप्टाइल था, मतलब अब तो खत्म हो गया तो अब सबसे बड़े रेप्टाइल ये है नहीं। लेकिन इसको कहते हैं कि कुछ लोग कहते हैं कि जो कमोडो ड्रैगन, ये जो मैंने पिक्चर लगाई है कमोडो ड्रैगन की है, इसको आपने देखा होगा डायनासोर की तरह ही देखने को लगता है, थोड़ा आलसी टाइप का होता है, लेकिन जहाँ काट लेता है बंदे के अंदर जहर घुस जाता है और वो मर जाता है। थोड़े आलसी होते हैं, स्लो भी होते हैं, और इसको सबसे बड़ा मानते हैं लोग। लेकिन मैंने अब जो नेट जियोग्राफिक नहीं है, एक चैनल नहीं आता ज्योग्राफी या नेट जियोग्राफिक जो भी है, उसके एक ब्लॉग मैंने पढ़ रहा था, तो वहाँ पे लिखा था सॉल्ट वाटर क्रोकोडाइल जो है वो सबसे बड़ा रेप्टाइल है। अब मैं भी इस चीज़ को लेकर कंफ्यूज था क्योंकि कई जगह मैंने कोमोडो ड्रैगन को सबसे बड़ा रेप्टाइल माना, मतलब पढ़ा और देखा, और कई बहुत सारी जगहों पर अगर आप इंटरनेट पे सर्च करोगे तो आएगा ये सॉल्ट वाटर क्रोकोडाइल जो होते हैं ये सबसे बड़े रेप्टाइल हैं, ऐसा माना जाता है। कई काफ़ी सारे ब्लॉग में मैंने ये पढ़ा। तो अगर किसी को इसका कोई दूसरा तोड़ मिले, यानी अगर किसी को हंड्रेड परसेंट प्रूफ के साथ ये मिले कि जो ये कोमोडो ड्रैगन है ये सबसे बड़ा रेप्टाइल है, तो मेरे को ज़रूर शेयर करना, वरना अदरवाइज तो जितना मैंने पढ़ा है, जितने भी ब्लॉग वगैरह मैंने नेट पे पढ़े, नेट जियोग्राफिक वगैरह जो बड़े बड़े ब्लॉग हैं फॉरेन कंट्री के भी, उसमें मैंने जो सॉल्ट वाटर क्रोकोडाइल है इसको सबसे बड़ा रेप्टाइल पाया, ठीक है। इसके अलावा इसके और भी एग्जाम्पल है, गिरगिट वगैरह हो गया, कछुआ हो गया, सांप हो गया, इसका तो सबसे आसान एग्जाम्पल है, आप याद रख सकते हो। गिरगिट की तरह रंग बदलना, ठीक है, सांप आस्तीन का सांप, ठीक है, घड़ियाली आंसू मत बहा, कछुए की चाल, ठीक है, ये कुछ एग्जाम्पल तो इनके ऐसे ही बने पड़े हैं, याद रख सकते हैं आप इसको, ठीक है।
क्लास एव्स, पक्षी वर्ग, ठीक है। These are warm blooded animals and have four chambered heart. देखो ये वार्म ब्लडेड होता है। अभी तक जो तीन हमने पढ़े, amphibian, reptile, reptile, Reptilia, amphibians और एक और पढ़ा था जो, उसमें अभी तक हमने पढ़ा कि वो क्या थे, वार्म ब्लडेड थे, सॉरी वो कोल्ड ब्लडेड थे, यानी ठंडे, अगर मौसम ठंडा तो वो ठंडे, मौसम गर्म तो वो गर्म। लेकिन हम लोग ये पक्षी वर्ग और हम वार्म ब्लडेड हैं, यानी हमारा खून हमेशा गर्म रहता है, ठीक है। और इनमें चार कक्षीय हृदय होता है, इनका हृदय चार कक्षीय वाला होता है, यानी इसमें फोर चेम्बर्ड हार्ट होता है, चार, दो अलिंद और दो निलय, यानी दो एट्रियम और दो वेंट्रिकल, ठीक है। The the bones are light weighted, longer and hollow to assist in flight. उड़ने में सहायता करने के लिए हड्डियां हल्के वजन, लंबी और खोखली होती है। देखो इनकी हड्डियां खोखली होती है, हल्की होती है और लंबी होती है, इसी वजह से ये उड़ पाते। देखो हमारी हड्डियों में वजन होता है, ठीक है, और इनके पास तो फैदर यानी पंख भी होते हैं, इस वजह से उड़ पाते हैं, लेकिन हम उड़ नहीं पाते। पर ये क्यों उड़ पाते? क्योंकि इनकी हड्डियाँ हल्की होती हैं, इसी वजह से ऊपर की तरफ पहुँच जाते हैं, ठीक है। दे ब्रीथ थ्रू लंग्स, ये फेफड़ों से श्वसन करते हैं क्योंकि पानी में तो घुस के रहते नहीं है, ठीक है। इनके पंख का असली काम ऊष्मा देना है, हीट देना है। देखो इनके पंख से उड़ने लग गए, अच्छी बात है, लेकिन इसके पंख का एक्चुअल काम जो है वो इनको हीट देना है, ठीक है। सबसे बड़ा पक्षी शुतुरमुर्ग और सबसे छोटा पक्षी हमिंग बर्ड, ध्यान रखना। सबसे बड़ा पक्षी कौन सा है? शुतुरमुर्ग, और सबसे छोटा हमिंग बर्ड। ये रहा शुतुरमुर्ग और ये रहा हमिंग बर्ड, हमिंग बर्ड ये सबसे छोटा और ये सबसे बड़ा। बाकी और पक्षी कबूतर, तोता, मोर, ठीक है, बहुत सारे हो गए, स्पैरो, ठीक है, दर्जिन, बहुत सारे पक्षी हो गए, उनके एग्जाम्पल आप याद रख सकते हैं, लेकिन ये दो मेन थे इसलिए मैंने आपको बता दिए, ठीक है। क्लास मैमलिया, स्तनधारी वर्ग, अपनी बारी आगे भाई। देखो क्लास मैमलिया भी सब क्लास में बढ़ जाता है, उसको मैं आगे बताऊंगा। क्लास मैमलिया में क्या होता है, वो आ, वो जीव आते हैं जो अपने बच्चों को दूध पिलाने की क्षमता रखते हैं। तो क्या इसमें सिर्फ लड़कियां आएंगी, लड़के नहीं आएंगे? लड़के भी आएंगे। देखो हमारे भी स्तन होते हैं लड़कियों की तरह, लेकिन हमारे पास वो दूध पिलाने वाली ग्रंथि नहीं होती। पुरुषों में दूध पिलाने वाली ग्रंथि नहीं होती, महिलाओं में होती हैं, इसलिए वो दूध पिला पिला पाती हैं। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि जो पुरुष होते हैं वो स्तनधारी नहीं होते, वो भी स्तनधारी होते हैं, ध्यान रख लेना। हंसी आएगी इस बात को सोचकर, लेकिन हाँ ठीक है। इस वर्ग के सभी जीव अधिक विकसित और समतापी होते हैं, वार्म ब्लडेड होते हैं और वेल डेवलप्ड होते हैं। हम सारे वेल डेवलप्ड हैं, अपना पूरा का पूरा भाग निकल कर आता है, ठीक है। They have mammary glands, mammary glands का मतलब दूध ग्रंथि, for the production of milk to nourish their young ones. देखो इनके जो नवजात शिशु होते हैं ना, देर छुप गया छोटे फोन के चक्कर में, नवजात शिशु जो होते हैं ना, उनको दूध पिलाने के लिए इनमें मेमोरी ग्लैंड्स होते हैं, दूध दूध ग्रंथियां होती है, ठीक है। इसी के चक्कर में दूध उत्पादन होता है और उनका दूध पिला पाती हैं, ठीक है। Most of the mammals have external ear, इनके सबके बाहरी कान होते हैं, लेकिन यहाँ पे एक एक्सेप्शन है, वेल और डॉल्फिन वगैरह के बाहरी कान नहीं होते, अदरवाइज ज़्यादातर मैमल्स के आप बाहरी कान देखेंगे, ठीक है। In mammals the development of Embryo embryo takes place in the mother's womb. जो स्तनधारियों का भ्रूण होता है ना, भ्रूण एम्ब्रोयो, वो मदर के वूम्ब में यानी गर्भ में पैदा होता है। यानी बच्चा कहाँ पलता है, नौ महीने गर्भ में होता है ना। लेकिन यहाँ पे भी एक एक्सेप्शन है, कुछ ऐसे भी स्तनधारी है जो अपने बच्चे को अंड, बच्चे का जन्म अंडे के रूप में देते हैं और फिर जब वो अंडे से फूट के निकलते हैं फिर उनको दूध पिलाते हैं। लेकिन ज़्यादातर जो मैमल्स होते हैं वो अपने बच्चों को अपने पेट में जन्म देते हैं, जैसे गाय, कुत्ता, बिल्ली, शेर, ठीक है, शेर नहीं, सॉरी, शेर थोड़े ना जन्म देगा। Their skin has hair as well as sweat and oil glands. उनकी त्वचा पर बाल के साथ साथ पसीना और तेल ग्रंथि भी होता है। देखो आप अगर उठोगे तो आपकी नाक चिपचिपी होती है। देखो बहुत सारे लोगों की ऑयली स्किन होती है, तो ऑयली स्किन का मतलब क्या होता है, हमारे पास स्वेट ग्लैंड्स है और ऑयल ग्लैंड्स है। स्वेट ग्लैंड्स का मतलब हमें पसीना इसी चक्कर में आता है, और पसीना आना अच्छी बात है, गर्मियों में हमारे को काम देता है। पसीना गर्मियों में बहुत ज़रूरी होता है, सर्दियों में बहुत ज़रूरी होता है। पसीने की ज़रूरत हमें बहुत ज़्यादा होती है, और हमारे पास हेयर्स भी होते हैं, हेयर्स हमें ठंडी वगैरह से बचाने के लिए, ठीक है। इनका हृदय चार कक्षीय होता है, फोर चेम्बर्ड होता है। जाहिर सी बात है अपना भी हार्ट चार होता है, दो अलिंद और दो निलय, यानी दो एट्रियम और दो वेंट्रिकल, ठीक है। अब कुछ अब अब देखो डिवीजन देख लो। मैमलिया जो होता है, मैमल जो होते हैं वो भी तीन भागों में बढ़ जाते हैं, तीन पार्ट में बढ़ते हैं। एक होता है प्रोटोथेरिया, एक होता है मोटोथे मेटोथेरिया और एक होता है यूथेरिया। यूथेरिया यानी यू यानी तुम यानी हम सब। यूथेरिया में हम मनुष्य वगैरह जो पूरे बच्चे देते हैं। अब इसको समझ लेते हैं अच्छे से। देखो अंडे देने वाले स्तनधारी यानी मैमल्स प्लेटिपस और एकिडोना इस सब क्लास में आते हैं। प्लेटिपस और एकिडोना ये दोनों स्तनधारी है, मैमल्स हैं, लेकिन ये अंडे देते हैं, ठीक है। इसके बाद अविकसित बच्चे को जन्म देने वाले स्तनधारी इसमें आते हैं। Mammals that give birth to under developed under developed children fall in this sub class. Kangaroo, अब अगर आप कैंगरू यानी कंगारू को देखें तो उसके अंदर एक झिल्ली होती है, झोली सी होती है, उसमें ये बच्चे को जन्म देती है। और जब तक बच्चा, और अल्प विकसित बच्चा होता है इनका, और इनका जब तक बच्चा पूरा पल बढ़ के बड़ा नहीं हो जाता तब तक ये झिल्ली से बाहर कूदाते नहीं अपने बच्चों को, और कूदता ही कूद ही नहीं सकता अपने बाहर झिल्ली से। तो ये अविकसित बच्चे को जन्म देते हैं। लेकिन तीसरे में आते हैं यूथेरिया, जो पूरी तरीके से वेल डेवलप्ड चिल्ड्रन को जन्म देते हैं और फिर उनको दूध पिलाते हैं। देखो दूध पिलाने का कारण प्रोटोथेरिया, मेटोथेरिया और यूथेरिया तीनों करते हैं, लेकिन ये अंडे फूटने के बाद उसमें से निकले बच्चे को दूध पिलाते हैं। ये झिल्ली के अंदर ही दूध दूध पिलाना सारा काम करते हैं, और फिर बाद में बच्चा जब पूरा विकसित हो जाता है तो बाहर कुदा देते हैं, और ये पैदा होने के बाद इसको दूध पिलाते हैं पूर्ण विकसित बच्चे को, ठीक है। अब एग्जाम्पल देख लो, ये देखो ये जो अंडे देने वाले हैं ना प्रोटोथेरिया, इसके दो एग्जाम्पल है, प्लेटिपस और एकिडीना। ये रहा प्लेटिपस और ये रहा एकिडीना। ये दोनों पानी के अंदर अंडे देते हैं, मतलब अंडे देते हैं पहले, और अंडे देने के बाद जब अंडे फूट जाते हैं तो अंडे से जब इनका बच्चा निकलता है तो उसको दूध पिलाते हैं, ठीक है। इसके बाद ये देखो अपने सारे मैमल देखो जैसे हाथी, कैंगरू का मैंने आपको बता दिया, ये अपनी झिल्ली के अंदर ही बच्चे देते हैं और अविकसित बच्चे देते हैं, फिर जब वो विकसित हो जाते हैं तो झिल्ली से बाहर कुदा देते हैं। इसके अलावा ये सारे मैमल्स, देखो वेल भी मैमल है, डॉल्फिन भी मैमल है, ध्यान रख लेना। हाथी, घोड़ा और इंसान वगैरह, और उड़ने वाला एक मैमल चमगादड़ है, बैट, ध्यान रख लेना। ये सारे आपके मैमल हैं, ये दूध पिलाते हैं अपने बच्चों को, इन्हीं में क्षमता है दूध पिलाने की, क्योंकि मेमोरी ग्लैंड होता है इनके पास, दूध ग्रंथि होती है। तो ये जितने भी स्तनधारी है वो तीन भागों में बढ़ जाते हैं, ठीक है। वो मैंने आपको बता दिया, सारा कुछ बता दिया, और यही थी आज की हमारी लास्ट स्लाइड। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी, तो लाइक share subscribe जरूर करना। अगर आपने चैनल को subscribe नहीं किया तो subscribe कीजिए। नॉन सब्सक्राइबर से भी रिक्वेस्ट है कि भाई subscribe कर लो, बहुत बड़ी रकम नहीं चली जाएगी, खैर कोई नहीं, मर्जी आपकी है, पढ़ने से मतलब है, subscribe ना करो ना करो वो आपकी इच्छा है, नो फोर्स। और आप टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, आज या कल मैं हंड्रेड परसेंट में ये वाला पीडीएफ ज़रूर दूंगा, क्योंकि ये वाला पीडीएफ इंपॉर्टेंट है। ये वाला पीडीएफ आपको मिल जाएगा हमारे टेलीग्राम चैनल जिसका नाम है अपना Kvs, ऐसे टाइप करके देख सकते हैं, बिल्कुल एज it is, और लोगो यही है। पीडीएफ आपको मिलेगा, पीडीएफ का लिंक भी आपको मिल जाएगा। तो I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी, लाइक share subscribe करना, ऐसे ही सपोर्ट बनाए रखना, बने रहिए Mission Kvs के साथ। Bye, stay home, stay safe.